नमस्कार दोस्तों, ARK India blogs में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे central bank of India का जो कियोस्क मशीन है, passbook printing machine, तो उससे passbook print कैसे करें, क्योंकि आजकल ब्रांचेज में इतनी भीड़ हो रही है कि passbook प्रिंटिंग करना स्टाफ्स के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। और इसके लिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने एक passbook printing machine काफ़ी ब्रांचेज में आपको देखने को मिल जाएंगे। passbook print करने के लिए आपको ये मशीन पे टच करना होगा और टच करने के बाद इंग्लिश ऑप्शन मैं चूज कर रहा हूँ। इसमें दो तरीके से आप प्रिंट कर सकते हैं, अकाउंट नंबर और बारकोड से। बारकोड आपके ब्रांच में एक्टिवेट हो जाएगा, आप ब्रांच में काउंटर पे जाना, वहाँ पे आपको मिलेंगे। प्लीज़ इंसर्ट लास्ट पेज, तो आपके passbook print का जो हुआ है उसको लास्ट पेज आप इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद ऐसा देखने को मिलेगा। बारकोड के लिए आप अपने होम ब्रांच के काउंटर पे जाके आप उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। इंसर्ट करने के बाद जैसा आप इंसर्ट करते हैं तो स्क्रीन पे ऐसा दिखेगा अकाउंट नंबर और आपका नाम। तो अगर ये डिटेल्स ओके है तो आप उसको यस कीजिए। यस करने के बाद आप इंसर्ट करेंगे तो आपका ये प्रिंटिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा और ये आपका मशीन में passbook print हो जाएगा, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं। इस बार हम लोग अकाउंट नंबर से passbook print कैसा होगा उसको दिखाएंगे। अकाउंट नंबर से passbook print करने के लिए आपको अकाउंट नंबर इंसर्ट करना होगा। आप मैं अकाउंट नंबर टाइप कर रहा हूँ, एंटर your account number. उसके बाद से आपके रजिस्टर्ड नंबर पे एक OTP जाएगा। अकाउंट नंबर टाइप करने के बाद रजिस्टर्ड नंबर पे OTP जाएगा, लेकिन OTP आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे जाएगा। उस OTP का यूज़ हम लोग मशीन में करेंगे। यहाँ पे डिटेल्स आप कंफर्म कर लें। यस प्रेस करने के बाद आपके passbook का जो लास्ट प्रिंटेड पेज है उसको यहाँ पे डालेंगे। डालने के बाद ये आपका passbook print हो रहा है, प्रोसेस में है। और कियोस्क मशीन आने से काफ़ी कस्टमर्स को सुविधा हो रही है। अब उन्हें कस्टमर्स को काउंटर पे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ रहा है, वो कियोस्क मशीन में passbook printing machine से भी अपना passbook print कर सकते हैं, जो कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया द्वारा एक काफ़ी अच्छी सर्विस दी जा रही है कस्टमर्स को।
दोस्तों, आपने देखा होगा, आप जब बैंकों में जाते हैं तो passbook print करने की लंबी लाइन लगी रहती है। तो ये प्रयास काफ़ी हेल्प करेगा कस्टमर्स के सर्विस में। और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का kiosk machine, passbook printing machine से यही प्रोसेस है। या तो आप अकाउंट नंबर से अपना passbook print कर सकते हैं या बार कोड से। अकाउंट नंबर के लिए अगर आप अकाउंट नंबर से passbook print करना चाहते हैं तो आपको OTP registered mobile number चाहिए, और बार कोड से प्रिंट करना चाहते हैं तो आपको काउंटर पे जाके अपने होम ब्रांच में वहाँ से बार कोड एक्टिवेट करना पड़ेगा।
कृपया इस चैनल से जुड़े रहें और इस चैनल पे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से संबंधित काफ़ी सारी वीडियोज़ अभी आने वाली है। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ARK India blogs. Thank you.